हेलो अच्छो कैसे होटा हो लो हमने लास्ट लेक्चर में आपको प्रिफिक्सेज के बारे में कवर कर लिया था कि 10 की पाउर माइनस 24 से 10 की पाउर प्लस 24 तक किस तरीके से हम प्रिफिक्सेज यूज़ करते हैं जब भी कोई result हमको numerical value और उसकी unit के रूप में यानि की add into you के रूप में हम शो करते हैं आज हम जो बात करने जा रहा हैं वो है measurement of mass and weight तो measurement of mass and weight की बाच जब हम करते हैं विटा तो मैं सबसे पहले मैं क्या पता होना चाहिए कि mass और weight में मास और weight में difference क्या होता है पहला कुछ यह होता है क्यों mass and weight में difference क्या होता है measurement की बागवार में करेंगे तो mass action में क्या होता है यदि हम इनकी difference की बात करें तो mass क्या होता है mass को उनकी तरीके से define करते हैं कि amount of matter present in a body यह quantity of matter present in a body is known as mass इसको में क्या होता है quantity of matter quantity of matter present in a body present in a body is known as mass when weight को किस तरह से define कर देंगे the force exerted on a body by gravity gravity के current तो force exerted उठा है किसी भी body पर वो उसका क्या के लगता weight कर लगता है तो इसको में define present name force exerted on a body on a body by gravity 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 के current किके दूसरे लगते बाद कर सकते हैं कि mass को प्रजेंट करते हैं m से point weight को प्रजेंट करते हैं w से weight या फिर इसको force कह सकते हो और वो होता है m into g mass into gravity acceleration को क्या केते हैं force या weight कहते हैं कि इसकी SI unit जो होती है SI unit जो होती है क्या होती है क्लोग्राम होती है क्लोग्राम मीटर पर सकेंड स्कोर होती है फोर्थ अप्या कह सकते हैं इसमें difference में कि mass एक scalar quantity है mass is a scalar quantity मतलब इसका magnitude तो होता है बड़ इसकी direction नहीं होती है वही weight क्योंकि एक force है और force की direction fix होती है मतलब इक vector quantity है तो यह एक कैसी quantity है vector quantity है weight एक vector quantity है mass एक scalar quantity होती है और क्या कैसकते हैं आपकर और इसको किस तरीके से रिप्रिजेक्ट कर सकते हैं इसको आप कैसकते हैं कि mass को measure करने के लिए analytical balance या physical balance या फिजीकल बैलन्स होता है कौनसा बैलेंस analytical और physical फिजीकल balance यूज होता है फिजीकल balance यूज होता है क्या होता हूं balance करें balance तो यहां पर क्या होता है कि जीतो जोनों पर अप्लाई होता है तो पूपर है नाइई का नॉधर गाना। कि यह पर कोई भी आदीकल आप रहते हो और यहां पर वेत रहते हो यहां पर वेत को वात रहते हो तो वह क्या उता है जीटोस केंगस लाइट करसे देता है मास्क को उमेजर कर लेता है हम यह democrat लैंट वेजी को मेजन करता है अब मास्क को मैजर करता है वह हिए spring v tussen BUR है इस प्रीर विड सटिया वो भी मेजर करता है है जैसे आप कंभी किसी य्रेग्रम पर गए हूं और वहां पर आपने एक रुपी का सिक्का डाल गी और अपना वेट मेजर किया लो तो सबोज आप 70 किलोग्राम वेट लिखा आता है तो किलोग्राम तुम आज की अनट होगी पर WT जो लिखा रहता है वो G को रुप्रेजेंट करता है और हमाँ पता है अंग्रेशन के अंदर पढ़ते हैं कि G की values होता है वो जगे चेंज होने पर चेंज हो जाती है इवन अर्थ पर प्लेश चेंज होने पर चेंज हो जाती है एक क्योटर पर या फिर आपके पोल्स पर कहीं चले जाओ या फिर एक प्लेनेट से दूसरे प्लेनेट पर ठीक है ना चले जाओ तो भी हो जाती है या हम एक जन्रल एक्जाम्पल देख सकते हैं हम यह कहते हैं कि अर्थ पर जी की वेलू 9.8 मीटर पर सैकेंड डिस्पार होती है वही मून पर यदि हम चले जाते हैं ठीक है ना तो वही वेलू कित्ती वहती है वहीं 6 हो जाती है तो इसका मतलब जी की वेलू चेंज हो सकती है बाण से नेवर भी चेंजड माँस नाइदर भी क्रिएटेड नौर भी बैस्टो उनकी आगे पड़ेंगे लोज किमे तरे कोंजर्वेशन आग मास की विए हमेले हैं कि नाइदर भी क्रियेटेड नौर भी बैस्टो मोट इसका वहीं weight constant quantity नहीं है, क्योंकि weight depend on g, तो g change, g change, तो weight change, इस भी क्या होगा, change हो जाता है, जैसे हम कहते है, moon पर g, g अर्थ का जिवाई 6 हो जाता है, तो जो weight, कि यहां पर अर्थ पर होगा, उसका 1-6 part का हो जाता है, moon पर हो जाता है, तो यह कुछ differences है, mass versus weight के, जो आपको ध्यान रखने चाहिए, chemistry में mass का मत्ब weight ही लेते हैं, यो लेते हैं, तो यह एक analytical balance अभी उस करते हैं, और अर्थ पर g का factor क्या हो जाता है, तो जो हमें एक पर्ड़े में, दूसरे वाले पर्ड़े में हम कोई चीज रखते हैं, weight रखते हैं, 5 gram, 2 gram, 10 gram, वो उस आर्टिकल का mass ही represent करता है, यह आप नहीं कह सकते हो, कि unit के basis पर, आप चैक कर लिया करो, कि unit के लिए kloram ये gram दे रखी है, बलही वो term weight दे रखी है, तो इसका मत्लाब chemistry के according mass को weight के रूप में consider करेंगी, तो हम M लेखे हैं या W लेखे हैं, chemistry में, वो एक ही चीज होती है, और physics point of view से वो एक ही बात नहीं होती है, clear है, तो इस तरीके से आपको mass and weight का measurement ध्याद अखता हैं, और उनके लिए konsum balance यूज करते हैं, क्या difference होता है, यह आपको पतावना चलिए, उसके बाद हम आपकरते हैं, next measurement की, next measurement की जब हम आपकरते हैं, तो हमारे पास आथा है, measurement, measurement of volume, next अपकर आती हैं अब पास, measurement of volume, measurement of volume, जैसे जो volume की बात आती हैं, तो हमारे दमाग में, एक ही formula आता है, length into, breath into, height, लंबाई होँ, चोडाई होँ, उचाई, जो क्या represent करती हैं, किसी भी three dimensional body की volume को represent करता है, तो volume क्या होता है, volume जानते हैं, volume क्या होता है, volume जो होता है, length into, breath into, height, क्या होता है, यदि तीनों same हो, तो इसी को हम क्या रिख देंगे, L into L into L, याने L into, L, और length की SI unit क्या होती, 1 meter, तो इसकी volume की SI unit क्या होता है, volume की SI unit होता है, जाएगी आपकी क्या, आपकी बिख देंगी, meter cube, या cubic meter, क्लिया, अब conversion factors को थोड़ा सा ध्यान लगा करो, कि volume को measure करने के लिए, कौन सा conversion factors को use करना है, या हम यह भी दे सकते हैं, कि कौन से instrument use करते हैं, तो पहले conversion factors देख लेते हैं, कि आपके ध्यान लगना चाहिए, एक bond होता है, 1dm, 1dm का होता है, 1dm, और dc का मतलब क्या होता है, तो 1dm, तो 1dm का होता है, मतलब क्या होता है, या कि इसको क्या लेग सकता है, तो 1dm का मतलब का पूल क्यूब क्या होता है, मीटर क्यों हो गया कि इसका मतलब क्या हो इसका मतलब सिंपिल से हो गया कि यहां पर मैं इसका कर सकता हूं कि 10 की पावर क्यूब को मैं तेगल ला सकता हूं तो यह क्या हो जाएगा में लिए यहां से एक चीज बहुत क्लियर हुए ही कि 10.3 से 1000 केंसल हो गया अनिकी 1DMQ is equal 1L, यहां को जाना आची, बहुत इंपोटेंट रिलिशन ही, यह 1DMQ is called to 1L होता है, और 1L is equal क्या होता है, 1000 ml, 1L is equal क्या होता है, 1000 ml होता है, ठीके न, और 1 ml is equal क्या होता है, 1 cubic centimeter, 1kg, cubic centimeter, यहां किसातो हो, 1 cm3 कुब, तो इसका म।क्तर क्या होता है, कि 1L, 1DMQ क्या बहुता है, और 1D small, 1000 मूफिbbि क्या होता है, तो इसका म।क्तर क्या होता है, कि 1DMQ क्या होता है, और 1dMcat क्या year, 1000 इंपिके क्या., 10なた Cinderella 3, मिली निटर मतलब 20 पावर 3 क्यूडिक सेंटिमीटर बहुत इंपोर्टेंट रिलेशन है यह बहुत ज्यादा काम में आता है केमिकल केल्पेशन में तो यह रिलेशन आपको क्रियार होना चाहिए तो वाल्यूम को इस तरह से आपको ध्यान में रखना चाहिए इसके अलावा यह बात करते हैं तो क्या कर सकते हैं कि वाल्यूम को मेजर करने के लिए कौन कौन सी इंस्टूमेंट हम लगुरेटरी में यूज करते हैं उनके बारे में भी थुड़ा आपको आइडिया होना चाहिए प्रेक्टिकल पॉंट अब व्यू से क्या वाँजिए कि वापर कुछ इंस्टूमेंट के नाम आपको पत होना चाहिए इस तरह का जो है एक इस्टूमेंट होता है उसका आपको आइडिया होना चाहिए यहां पर इस तरह से प्लगी होती है इस तरह से यहां पर यह इसका उपनी होती है और यहां पर यह स्टैंड पर लगा रहता है कि स्टैंड पर यहां पर यह कसा रहता है इस त थैंटक़ है तो विदी रूे लोस क्रते हैं सबрийजुंटें इने ते को प्list का मुत Caucasus यह अपनी कैपस्टी के हुसार कितने से कितने होसकते हैं 0-50 में हो सकते हैं जी रो एम swag से थैंपक्टी आंपल रोसकते हैं या 25 इम उसकती है या 100 एम पिपेट और प्रश्च क्या होती है छोगी सी ग्लासस की बनी बहुति महीन बहुती भारी की इसे कह सकते हो आप इस तरह के सब न पूद दो पर धिरे मत करतें तो इस helt अड exam की योती है व्रन या में को सकता है ऩर त्रव पर है फार मेर्म का та फार मेंटा हो सव्हाइड ना हो सकता है यह सब ऱिम को मेसर करते हैं जांगों लबरीटी में यदि तयार करते हैं कोि भी स्थेयर करते हैं उसको मिलिजर उतनें नदों मेजरिं़ सिलनडा है मेरे वे सिलनडा कि यूस होता है यह भी क्या होता है इसके साथ साथ एक वाल्यूमेंट्रिक फ्लास्क भी होता है इसमें इक पर्टिकलर यहां पर क्या होता है तो यहां पर वाल्यूमेंट्रिक फ्लास्क भी क्या होता है कि तरह एक यूज की आज़ाता है कोई भी नोट कंसंट्रेशन को प्रकैर करने के लिए तो यह लगला इंस्ट्रुमेंट हमारे काम में आते हैं वाईउम को मेजर लियूमें तो इसकी एसा हुएक तो क्यूबिट मीटर होती है पर जो common unit होती है वोल लीटर होती है लीटर के रूप में हम मेजर करती है हम जब दूद लेने या तब भी हमें प्रता है हम क्या कहते हैं उसको 1 लीटर दूद दे दे या फिर 500 ml दे या आदा लीटर दूद दे दे तो लीटर होत मुस्ट कॉमन यूनिट है जो हम जनरली अपने डेली डाइप में बॉलिव के लिए यूस करते हैं क्लियर तो यह भी आपको तुछ द्यान देना चाहिए कि बॉलिव को मेजर मेंट किस तरीके से हम यह आपकर करते हैं है उसके बाद बात आती है measurement of density जेनरा जी अजेमियों को अपसी का density का measurement कैसे करते हैं तो density का measurement करते हैं तो density action में क्या उताती है इसको एक फार्म लिद्रूम में याद रखा करो density is compared to mass of matter upon volume up by the matter d बरावर होता है m upon v इस फार्म ये को अध्यान रखा करो density बहुत इंप्रोटेंट तर्म उती है density इसको उताव मास और वाद गुस्टर इंट्रिश्टम में इसकी य्यूनित क्या उती है तो मास की क्या होती है क्लो ग्राम और क्यों क्या होती है मिटर क्यों निद्ट ग्रूम पर उनिध्र क्यों और CGS सिस्टम की बाद करें यांकि सेंटी मीटर ग्राम सेकंड सिस्टम में किलो ग्राम की लगा हम क्या लगते हैं ग्राम और मीटर की लगा हम क्या लगते हैं क्यूविक सेंटिमेटर ग्राम पर क्यूविक सेंटिमेटर कि यह इसका मत्ला मास वाल्यूम में कितना मास है तो वन यूनित वॉल्यूम में जितना ज्यादा मास होगा यदि इसके molecular level पर जाएं तो बहुत ज़्यादा close हो निए तो वाल्यूम वाल्यूनित कर दें तो मास क्या जाएगा मास ज़्यादे बढ़ेगा तो particle की closeness बढ़ेगी तो density बढ़ेगी तो density बहुत important तो density को आप किस तरह से ज़्याद लगें कि how much close the particle of that matter whatever the matter उसके particle के closeness के ज़्याद लगें क्योंकि आगे जब चप्टरा पढ़ोगे और जो ट्रेंट पढ़ोगे प्रूदिक टेबल के अंदर या फिर आप अलग-अलग एस ब्लॉक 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 आपके चप्टरा आते हैं तो वहां डेंसिटी का वैरियेशन चेंग चेक किया जाता है कि इस बी मूँप पिरेड में हम लग-जाते है तो तौन चिका तरिंड किया गड़ता है या रहूंता कृप आते हैं तौन कि इस तरह से चेंग तब असके बाद आकप बात करते हैं या यह वीकला मेत करते हैं थे तो फोर्फ मेंजरेंट के रुप मुझें आब आधाया का मीज़र्मेंट और टेंपरिचर के फूर्क मीज़र्मेंट के रूप में आप आपर नाया तर्म बात लिए अब घ्र यूटर में आपको धामाइटर यूज किता है इतरमामेटर यूज करते हैं यह मैं जणरल डाइट को हिस्ट अनगर थर्मामीटर यूज होता है को थर्मोंगिटर यूश्ग अब थर्मोंगिकर् których और एक भी सहलूइन naw ऐसे कियो इन क्यों की अपता है तीन इसकेल मैं दो ऑपन्ट जा नहीं एक उता है अपका किया गैर वीस्फ कि यह इस पोम आ आइस पॉयंट भी कह सकी हैं आ इस अ कंगे सार्व को इसके लिए io कि यी हो बातका है, तो जीश्टीयों भी होटी है, 100 डेगडी सलस्यूस, डाइब कि यह लिएका है, तो जीरो डेगरी सलस्यूस और 100 डेगरी सलस्यूस की बाग करें गुषिए, क्या में मैं ही गाल्री क्या होटी है, 273.15, जीसे हम जन्मली 273 ले लेखें, क्योंकि STP पर एंड प्रेशर तो स्टेंडर्ड टेंप्रेचर को हम 273.15 के रूप में ले रिते हैं ठीक है ना और नुमेरिकल के पॉर्ट पॉर्ट अब्यूसे एंटीपी लेते हैं नॉर्मल टेंप्रेचर 273 जिरो डिवी सेल्सियस मतला कि 73 केल्विन क्लिया और इसमें एंडराइड पर दें तो यह वैलू नुमेरिकल पॉर्ट अब उच्छे कि में लेकू तो कितनी हो जाती है 373 केल्विन हो जाती है यानि कि एक यांपर क्या होता है एक यांपर फ्रीजिंग पॉइंट होता है और तो यह कितना था यह आपका कितना था 100 इंडी सेल्सियस डिवी सेल्सियस की बाद करूं क्लिया यदि में कैल्विन स्केल की बाद करूं कैल्विन स्केल की बाद करूं तो यह कितना है निमेरिकल पॉंट पॉंट पॉंसे 273 तो यह कितना है 373 और डिवी फॉर्नायट की बा यहां देखनी है, freezing point and boiling point, यानि यह इदर कहो आप 32 और यह कहो आप इसको कितना, 220, 32 और 220, 0 के respect में कितना है, 32 है, 0 के respect में कितना है, 32 है, 32 और यह कितना होगे आपदा, 220, अब यहां पर देखो, इन दाना का difference 100, इन दाना का difference 100, और इन दाना का difference कितना हो रहा है, 180, तो इसका मतलब में यहां पर relation का निकाल सकता हूँ, कि जाम यहां पर 0 degree Celsius है, तो इनका जो interval है, कितना है, 100, 100, ठीक है, तो 0 degree Celsius के respect में Kelvin दिकालते हैं, तो कितना है, 273, तो इसका मतलब Kelvin scale में यहां पर देख सकता हूँ, Kelvin में से 273 गठा दो, तो degree Celsius है, यहां कि difference यहां पर कितना हो रहा है, 100, तो यहां पर में कितना हो रहा है, 100, यहां से simplify करने पर एक relation आजाता है, कि 0 degree Celsius, 0, 0 degree Celsius, 0 degree Celsius, upon, कितना, 5, 278, 0 degree Celsius upon 5 इसका होता है, k-273, upon, 5, is equal, f-32, यहां पर देख सकता है, minus 32, 32, upon, यहां पर कितना हो जाया है, 30 से divided सब्सक्राइब पर, 9 आजाएगा, तो यहां से यह relation आजया हो, यह relation आपको यहां रहना चाहिए, degree Celsius, upon, 5, इसका होता है, k-273, upon, 5, is equal, degree Fahrenheit, minus 32, upon, 9, आपको कोई भी values ने दे राकियों, कोई भी values ने दे राकियों, मारा बोटे, 37 degree Celsius है, तो फार्ने आज़न को निकालों, तो इन दोने equation को बराबर कर देना, और degree Fahrenheit निकालें, 98.6 गरिवाएगा अंसर, ठीक है न, या कैलमेंट ये रखाओ, फार्ने आज़न ये रखाओ, या फार्ने आज़न ये रखाओ, क्या पुछाओ, डेग्री Celsius पुछाओ, जो भी उचाओ, उन दो एक पिजनों को एक्वल करके, आप उसका अंसर साल्व कर सकते हैं, तो इस तरीके से हमें आपर क्या करते हैं, मेजरमेंट आप टेंपरीचर यूज करते हैं, इसके बाद, फिफ्ट जो मेजरमेंट या पर मैं आपको बताने जा रहा हूँ, वो इसलिए इंपोर्टेंट है, क्योंकि वो कैल्कुलिशन में भहुस जादा में, जो है, इन्वाल रहता है, और वो मैं आपका इस्पेसली बताने जा रहा हूँ आपको, मेजरमेंट आप प्रेशर, ठीक है न, इसका बेसिकली यूज आएगा, आगे का चप्टर आएगा, इक आपका, गैस्यस एंड लिप्टुड स्टेट आप मैंटर, ठीक है न, फिफ्ट चप्टर दी रूप मेंटर दी रूप में, मेजरमेंट आप प्रेशर, जहां सबसे व्यादा बच्चों को दिक्कत होती है, उनकी यूनित तर्वर्जन को लेकर, तो यहां प्रेशर के जो मेजरमेंट की बात करते विड़ा, तो यहां बार, मैं आपको बता देताँ कि प्रेशर जो प्रेशर होता है, प्रेशर होता ह आट पोर्च नमाशन उसर्फेस एरिया इंट वर में निकालना है तो लेंग्ट इंटू बिंग्ट उसका क्या हो गया फर्सका सफेस एरिया हो गया और हाइड उसकी उपर की हाइड होगी तो इसका मतलब क्या होगा इसको मैं कह लिख सकता हूँ एरिया इंटू हाइड इंटू डैंजी इंटू ग्रिव की एक्षेलेशन अपवन एरिया से एक इंसल होगे तो प्रेसर करूला हम यूज करते हैं करते हैं Freddie हम मेजने की बात आती है तो द्रक्रेसर की बात करते हैं ऐट्मोस्परिक प्रेसर मेजर किया जाता है सी लेवल पर समत्र की लेवल पर उसके लिए क्या हुता है कि और परथ श्केल लगा हुए है त्परमेटर लगा हुवा है उसमें और भृजिक community वह होती है वो धिया थैतीम पॉंट शृप ग्राम ग्राम पर कुबिक सेंटी मीटर ग्राम पर कुबिक सेंटी मीटर या माइटी कैसा की आप इस हो रिग सकता हूं 30.6 एक ग्रावम में होते हैं 10 की पावर माइनस 3 किलोग्रम और एक सेंटिमेंटर में कितने मीटर होते हैं 10 की पावर माइनस 2 मीटर तो यह कितना हो जाएगा 10 की पावर माइनस 2 मीटर का होगी हूँ इसको जादी में साल करना तो कितना है रहा 13.6 into 10 to power minus 3 किलोग्राम और यह जाएगा 10 to power minus 6 मीटर क्योग यह उपर जाएगा तो किता हुआ जाएगा है 13.6 into 10 to power 3 किलोग्राम पर मीटर क्योग तो ऐसा ही सिस्टम में नहीं चेकिया परकरी किपनी ले सकता हूँ 13.6 into 10.3 किलोग्राम पर मीटर क्योग और जो हाइड वहाँ पर देती है मर्करी की फॉलम की वो होती है कितनी 76 cm कितनी होती है 76 cm तो देखे उसमें जो हम बात कर रहा है अट्मस्पियर प्रेशर की रूप में तो अट्मस्पियर प्रेशर होता कितना होता है कितना होता है हाइड में आप बताई कितनी होती है 76 cm तो इसको मीटर में लेकोगा तो कितना लेकोगा 0.76 मीटर 0.76 मीटर और यही मैं इसको मिलीमीटर में लिखता मिलीमीटर में लिखता 760 मिलीमीटर और इसी को हम यहां पर 760 टॉर भी बोल देते हैं तो यह अलागला भी यूनिट है जितने की प्रेशा रिप्रजेंट किया आता है 760 एनम आप लिख सकता हूँ 760 टॉर लिख सकता हूँ ठीक है लेकिन मैं इसकी क्याप्रिशन कर रहा हूँ किसमें ऐसा ही सिस्टम में तो हाइड किसमें चाहिए मुझे मिटर में तो इसको मैं मिटर में ले लिखता हूँ कि बारेटी हैं जो एनमस्पेर प्रेशर होता है उसका ऐसा ही सिस्टम में क्या कर्वर्जर होगा तो एंच की जएगे तो में लिख दिया 0.76 ठीक है ना बैंच की कितनी है हमारे पास 30.6 इसकी वेलू आती है 9.8032 कितनी आती है 9.8032 ये इसकी वेलू होती है इसकी ग्रेविटी एकसेशन की ऐसा ही सिस्टम में एनी बीटर पर सेकेंड स्कुर्ण जब इस तीनों का मैं मैं मैंटिप्लाइं करता हूँ तो ये वेलू के लिख दलके आती है 1.01325 इंटू 10 की पाव 5 और यूनिट की आई 1.01325 इंटू 10 की पावड फावड पास्कल फास्कल को बाग रहती है तो इसको लेक्स करता हूँ 1.01325 बाद हो तो यहां पर आप में देख आप कि 1 APM के तहीं कर्वर्जिन हो देख और यह सभी कर्वर्जिन को यूज करता है कौन-कौन से जान लगने हैं आपको कि 1 APM इस करतो हमेनी mm of HG तो 760 mm of HG होता है और क्या होता है दूसरा द्यान लगना है तीसरा क्या द्यान लगना है यह पांच कर्वर्जन यह विसे शुरूप से आपको द्यान लगने चीन है तो इनके रूप में वह आपको देता है तो प्रेसर को मेजर करने के यह अलगलग यह यूनिट है mm of HG, Taur, Newton per meter square, Pascal और बार इन सब काम यूज करते हैं तो बहुत इंपुटेंट कर्वर्जन है यह प्रेसर का प्रेसर को मेजर इस इंस्टूमेंट के यह से करते हैं तो देखिए अट्मोस्पेर प्रेसर को तो बैरोमेटर के यह से फंड आउट करते हैं अलागी प्रेकल जब हम करते हैं तो मेजर इस इंस्टूमेंट कैसी यूज होते हैं वह हम कैसे स्टेट आउप मैटर के अंदर बताएंगे जहां पर हम मेरोमेटर और मेरोमेटर की बात करेंगे तो मेजर मेंट प्रेसर इस अनदर इंप्रोटेंट पेरामीडर इसकी जो कर गवर्ज लिक वह हम अरुपु लाग होनी चाहिए यह मैं इतने वी ठीक लगाए हैं यह आपको पतावने चाहिए ठीक ना यह आपको पतावने चाहिए